लुढ़क रहे फार्मा शेयर ने अब भरी उड़ान, 11 दिन में 50 परसेंट चढ़ गए शेयर। लगातार गिरावट के बाद एक फार्मा कंपनी के शेयरों ने तेज दौड़ लगाई है। यह pharma company dishman carbogen amcis है। dishman carbogen dishman carbogen के शेयर मंगलवार को बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में दिन के कारोबार के दौरान 14 परसेंट से ज्यादा चढ़कर एक सौ पच्चीस दशमलव छह पाँच रुपये पर पहुंच गए। फार्मा कंपनी के शेयर कारोबार के आखिर में बारह दशमलव एक तीन परसेंट चढ़कर एक सौ बाईस रुपये पर बंद हुए। कंपनी के शेयरों का बावन हफ्ते का हाई लेवल दो सौ एक दशमलव तीन पाँच रुपये है। वहीं कंपनी के शेयरों का बावन हफ्ते का लो लेवल अस्सी दशमलव शून्य पाँच रुपये है। ग्यारह दिन में आई पचास परसेंट के करीब तेजी। dishman carbogen के शेयरों में पिछले कुछ दिन में जबरदस्त तेजी आई है। फार्मा कंपनी के शेयर पिछले 11 ट्रेडिंग सेशन में करीब 50 परसेंट चढ़ गए हैं। dishman carbogen के शेयर 6 फरवरी 2023 बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में इक्यासी दशमलव नौ शून्य रुपये के स्तर पर थे। कंपनी के शेयर 21 फरवरी 2023 को बीएसई में एक सौ बाईस रुपये पर बंद हुए हैं। पिछले पांच ट्रेडिंग सेशन में dishman carbogen के शेयरों में 20 परसेंट से ज्यादा की तेजी आई है। इस साल अब तक फार्मा कंपनी के शेयरों में करीब 27 परसेंट की तेजी आई है। पिछले एक साल में 27 परसेंट से अधिक गिरे कंपनी के शेयर dishman carbogen के शेयर पिछले एक साल में सत्ताईस दशमलव छह शून्य परसेंट गिर गए हैं। फार्मा कंपनी के शेयर 22 फरवरी 2022 को बीएसई में एक सौ अड़सठ दशमलव पाँच शून्य रुपये के स्तर पर थे। कंपनी के शेयर 21 फरवरी 2023 को बीएसई में एक सौ बाईस रुपये पर बंद हुए हैं। पिछले पाँच साल में dishman carbogen के शेयर करीब तिरसठ परसेंट लुढ़क गए हैं। dishman carbogen के शेयर 27 मार्च 2020 को बीएसई में अड़तालीस दशमलव आठ पाँच रुपये के स्तर पर पहुंच गए थे। कंपनी की दुनिया के कई देशों में मौजूदगी है। स्विट्जरलैंड, यूके, फ्रांस, नीदरलैंड्स, चीन में कंपनी के डेवलपमेंट और मैन्युफैक्चरिंग प्लांट हैं। वेल्थ मैनेजमेंट फर्म ने खरीदे हैं 11 लाख से ज्यादा share. Anvil wealth management private limited ने 13 फरवरी 2023 को dishman carbogen के 11.9 लाख शेयर खरीदे हैं। कंपनी में वेल्थ मैनेजमेंट फर्म की हिस्सेदारी शून्य दशमलव सात छह परसेंट है। एनविल वेल्थ मैनेजमेंट ने यह हिस्सेदारी निन्यानवे दशमलव चार चार रुपये प्रति शेयर के भाव पर खरीदे हैं। अक्टूबर से दिसंबर 2022 तिमाही में dishman carbogen का तिमाही मुनाफा बत्तीस दशमलव सात परसेंट बढ़कर छियालीस दशमलव नौ छह करोड़ रुपए रहा है, जो कि एक साल पहले की समान अवधि में पैंतीस दशमलव तीन आठ करोड़ रुपए था।